तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि kucoin से आप पैसा कैसे withdrawal कर सकते हो और वो भी बिल्कुल आसान तरीका से। और बहुत सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम होता है कि जैसे ही वो पैसा withdrawal करने जाते हैं तो वहां पे जीरो जीरो बैलेंस शो करता है या फिर इनसफिशियंट बैलेंस शो करता है। और अभी देख सकते हैं कि मेरे अकाउंट में फोर्टी एट डॉलर है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर उस प्रॉब्लम के बारे में आपको बता देता हूँ कि उसको कैसे सॉल्व करना है, उसके बाद पैसा कैसे withdrawal करना है वो भी यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, जैसे कि मैं यहाँ से पैसा withdrawal करने जाता हूँ, ठीक है। अब पैसा withdrawal करने गया तो यहाँ पर सबसे पहले क्वांटिटी बोलेगा, तो जैसे कि मैं यहाँ से तीन हज़ार डाल देता हूँ, उसके बाद कंफर्म कर देता हूँ। तो यहाँ से आप किसी भी तरीका से पैसा को विड्रॉ कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो करा होगा कि अवेलेबल बैलेंस जो है वो जीरो जीरो है, जो कि वहां पर कितना था फोर्टी एट पॉइंट कुछ डॉलर था, लेकिन यहाँ पे कितना शो कर रहा है, जीरो जीरो बैलेंस शो कर रहा है। और साथ ही में यहाँ से अगर आप पैसा withdrawal करने जाते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर तीन हज़ार डाल देता हूँ, तो जैसे ही मैं तीन हज़ार डालता हूँ तो यहाँ पे एक चीज और लिखा हुआ आता है इनसफिशियंट बैलेंस, मतलब ये कहना चाहता है कि आप जहां से पैसा withdrawal करना चाहते हैं वहां पर पैसा है ही नहीं। तो इसके लिए आपको क्या करना है वो सारा कुछ यहाँ पर बताने वाला हूँ, सो वीडियो को एंड तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेकर के आते रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि यहां से पैसा कैसे आप withdrawal कर सकते हो। तो देखिए इसके लिए आपका जो भी बैलेंस रहेगा ना उसको चेंज करना होगा USDT में, ठीक है, कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहां से आप पैसा withdrawal कर सकते हो, ठीक है। अब बात आता है कि इसको कैसे चेंज करना है USDT में, तो इसके लिए सबसे पहले आपको बैक करना है, ठीक है। अब बैक करने के बाद आपका जो भी करेंसी है उसको देख लेना है। तो इसके लिए एसेट्स पे आना है, उसके बाद यहाँ पर आपको देखना है, ठीक है, जो भी आपका पैसा रहेगा ना यहाँ पे शो कर देगा फोर्टी एट डॉलर। अब इसी चीज को आपको नीचे में देखना है कि कहाँ पे शो कर रहा है, तो देख सकते हैं कि यहाँ पे शो कर रहा है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा ना तो क्लिक करने के बाद अपने अकाउंट के अंदर आ जाइएगा। अब यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपका जो बैलेंस है वो किस में है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एल टी सी लिखा हुआ आ रहा है, मतलब कि लाइट कॉइन में है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ भी आ रहा है फोर्टी एट डॉलर, ठीक है। तो ये जो है वो लाइट कॉइन में है, तो लाइट कॉइन से USDT में हमको कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए अब यहाँ पर आ जाना है, होम के ऑप्शन पर आ जाना है। अब यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर देखिएगा इस लाइन में आपको देखने को मिलेगा कन्वर्ट का ऑप्शन यहाँ पर, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही कन्वर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। तो सबसे पहला आपको ध्यान देना है कि जो ऊपर में देखने को मिल रहा है तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा ना तो अब क्लिक करने के बाद आपका जिस करेंसी में पैसा है ना उसको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा यहाँ जो पैसा है लाइट कॉइन में है, एलटीसी में है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद नीचे में अपने आप ले लेगा। अगर नहीं लेता है तो आपको कुछ नहीं करना है, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जिस भी करेंसी में चेंज करना चाहते हैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मुझे BTC करना है तो बिटकॉइन में भी आप कर सकते हो, लेकिन मुझे क्या करना है, मुझे USDT में चाहिए तो USDT। और इंडियन करेंसी में अगर इंडियन में आपको पैसा लेना है तो आपको USDT ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर USDT पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर जितना भी पैसा होगा वो सारे को withdrawal करना चाहते हो तो यहाँ पर मैक्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर में ही, यहाँ पर मैक्स का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा ना तो जितना भी आपका बैलेंस रहेगा ना सारा शो कर देगा। अब यहाँ पर डालने के बाद सीधे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि LTC से जो पैसा है वो एक्सचेंज होके USDT में हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कन्वर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही कन्वर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो देख सकते हैं कि मेरा जो पैसा है वो एक्सचेंज हो चुका है, ठीक है। अब एक्सचेंज होने के बाद देख सकते हैं कि ये ट्रेडिंग अकाउंट में मेरा पैसा है। तो सबसे पहले इसको आपको मेन अकाउंट में लाना होगा, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले गो बैक पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ से बैक हो जाना है। अब यहाँ पर फिर से एसेट्स पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो अब यहाँ पर देखिए USDT में मेरा पैसा हो चुका है, ठीक है। तो सबसे पहले इसे मुझे ट्रांसफर करना होगा फंडिंग अकाउंट में, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ट्रांसफर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे फंडिंग लिखा हुआ आएगा, नीचे ट्रेडिंग, तो इसको आपको सीधे एरो को चेंज कर देना है, ठीक है। तो ऊपर में ट्रेडिंग हो जाएगा और नीचे में फंडिंग हो जाएगा, मतलब कि जो भी ट्रेडिंग में रहेगा वो फंडिंग में चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में आना है और जितना बैलेंस रहेगा यहाँ पे शो कर देगा, तो इस पर आपको मैक्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर मैक्स के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो जितना मेरा बैलेंस रहेगा वो सारा फंडिंग अकाउंट में चला जाएगा। तो मैं यहाँ पर कंफर्म करता हूँ। अब कंफर्म करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो पैसा है वो फंडिंग अकाउंट में आ चुका है, ठीक है। ऊपर में आप देख सकते हैं कि फंडिंग अकाउंट है और नीचे में यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा पैसा फंडिंग अकाउंट में आ चुका है। अब इस पैसों को कैसे withdrawal करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको bank अकाउंट ऐड करना होगा, यूपीआई होगा या फिर आपका bank अकाउंट होगा, जो भी होगा उसको ऐड करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले होम पर आना है। अब होम पर आने के बाद अपने प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ऊपर के ऑप्शन पर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन शो करेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है पेमेंट मेथड पे, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका शो कर देगा। यहाँ पर जितने भी पेमेंट मेथड होंगे सारे शो कर देंगे। अगर शो नहीं करता है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ऐड करना होगा। अब उसके बाद ऐड पेमेंट मेथड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर जिस भी तरीका से आप पैसा लेना चाहते हो, विड्रॉ करना चाहते हो, उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर पेमेंट मेथड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा तो आप यहाँ से किसी भी तरीका से पैसा को ले सकते हो।
अगर आपका मन है कि मुझे फ़ोन पे से लेना है तो आप फ़ोन पे से ले सकते हो। अगर आपका मन है कि पेटीएम से लेना है तो पेटीएम से भी ले सकते हो। अगर आपका मन है कि मैं यहाँ से गूगल पे से लूँ तो गूगल पे से भी आप ले सकते हो। मतलब जिस तरीका से भी आप पैसा को लेना चाहते हो आप यहाँ से ले सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ से यूपीआई सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही यूपीआई सिलेक्ट करता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा यूपीआई आईडी, तो जो भी यूपीआई आईडी होगा उसको यहाँ पर डालना होगा। आप जहाँ पर से पेमेंट करते हो उस एप्लीकेशन में यूपीआई आईडी रहता है, उसी को डालना है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आपसे नाम पूछा जाएगा तो यहाँ पर नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा तो मोबाइल नंबर डालना है। अब मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर देखिए कंफर्म का ऑप्शन दे दिया गया है, तो आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही क्लिक करिएगा तो उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रेडिंग पासवर्ड डालना होता है, तो मैं यहाँ से अपना ट्रेडिंग पासवर्ड डाल देता हूँ। अब यहाँ पर डालने के बाद कंफर्म का ऑप्शन दिया जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा ऐड हो चुका है, ठीक है। अब ऐड होने के बाद इसको एक्टिवेट कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ से बैक करना है और बैक करने के बाद डायरेक्ट होम पर आ जाना है, ठीक है। अब होम पर आने के बाद यहाँ से आपने सारा कुछ कर लिया है, पेमेंट मेथड ऐड ही कर लिया है। उसके बाद USDT को चेंज करना था तो वो भी आपने चेंज कर लिया है। तो अब सीधे मुझे पैसा withdrawal करना है, ठीक है। अब पैसा withdrawal करने के लिए यहाँ पे पी टू पी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा उसके बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको शो कर रहा होगा बिटकॉइन या फिर अनदर, तो इसको आपको आई एन आर कर लेना है, ठीक है। तो इसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है और सीधे यहाँ पे सर्च कर लेना है आई एन आर, ठीक है। क्योंकि मुझे इंडियन रुपीज में पैसा लेना है इसीलिए मैं आई एन आर पर क्लिक कर दिया, ठीक है। अब आई एन आर पर क्लिक करने के बाद अब मुझे क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ से पैसा को सेल करना होगा, ठीक है। बाई नहीं करना है, सेल करना है, तो सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारा यहाँ पे पेमेंट मेथड, लेकिन एक काम करना है कि यहाँ पे क्वांटिटी का ऑप्शन शो कर रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब आपका जितना भी पैसा होगा ना यहाँ पे इंटर कर देना है, ठीक है। जितना भी आपका पैसा होगा, जैसे कि मेरा वहाँ पे सैंतालीस अड़तालीस डॉलर था तो करीब चार हज़ार के करीब जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर चार हज़ार डाल देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म कर देता हूँ। अब कंफर्म करने के बाद यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, कि ये चार हज़ार से सात हज़ार दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ ये चेक करिएगा जरूर कि कितना लिमिट है, और साथ ही में पेमेंट मेथड जो आपने ऐड किया है वो भी यहाँ पे देख लीजिएगा कि आप जो पेमेंट मेथड ऐड किए हैं उस पेमेंट मेथड में मुझे पैसा मिल रहा है कि नहीं। जैसे कि यहाँ पे फ़ोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, यूपीआई हो गया, ठीक है। तो मुझे जो है वो पैसा यूपीआई में लेना है, ठीक है। तो मैं सीधे इसके ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, सेल के ऑप्शन पर, ठीक है। तो ये नहीं ले रहा है तो दूसरा मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे कि ये आई एम पी एस को लेता है, उसके बाद और नीचे चलते हैं। अब नीचे जाने के बाद ये लेते हैं, ठीक है। तो अब इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। इनका लिमिट एक बार देख लीजिए कि लिमिट कितना है, पंद्रह सौ से लेकर के इक्कीस हज़ार ये भेज सकते हैं। और दूसरी बात कि पेमेंट मेथड को चेक कर लेना है कि कौन सा पेमेंट मेथड है। जैसे कि यहाँ पे फ़ोन पे, यूपीआई हो गया, पेटीएम, गूगल पे।
सारा ये यूज करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है, सेल के ऑप्शन पर। अब जैसे ही सेल के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है कि जितना भी आपका पैसा है यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। आपका जितना बैलेंस रहेगा यहाँ पे शो कर देगा। यहाँ पर देख सकते हैं अवेलेबल बैलेंस जो है वो चार हज़ार तीन सौ छप्पन रुपया मेरा हो चुका है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ऑल के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो ऑल के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो जितना मेरा पैसा है वो सारा withdrawal हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ऑल के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा। अब जैसे ही क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेल नाउ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपको ट्रेडिंग पासवर्ड डालना होगा, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ अपना पासवर्ड जो भी है यहाँ पे डाल दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर डालने के बाद अब उसके बाद यहाँ पर मेरा जो पैसा है वो भेज दिया जाएगा। तो सबसे पहले मुझे वेटिंग करने के लिए बोला जा रहा है, तो मुझे थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा और यहाँ पे टाइमिंग भी चल रहा है। और उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और यहाँ पर देखने को मिलेगा, पेमेंट मेथड, ठीक है। इस ये जो है ना, यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आपका जो भी होगा, फ़ोन पे हो गया, यूपीआई हो गया, जो भी रहेगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे फ़ोन पे पे सिलेक्ट कर रखा है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उधर से मैसेज आपको इधर से कर देना है हाय, और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। अब यहाँ पर उनके पास मैसेज कर दिया है। अब वो जैसे ही पैसा यहाँ पे डालेंगे ना, उसके बाद यहाँ पर मुझे क्रिप्टो जो है वो रिलीज करना होगा, उससे पहले नहीं, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो पैसा है वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर है, क्योंकि जब सबसे पहले वो आपके अकाउंट में पैसा डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी करेंसी रहेगा ना, जो भी क्रिप्टो रहेगा वो आप पे करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले वो पे करते हैं, उसके बाद आपको पे करना होता है। अगर आप पे नहीं करते हो और वो पे कर लिए हैं तो वो पैसा तो कट ही जाएगा, लेकिन आपका जो ये ऐप है वो बैन हो जाएगा, ठीक है। आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन नहीं चलेगा, बैन कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने जो इसके रूल का है वो फॉलो नहीं किया है, इसीलिए आपको थोड़ा सा इंतजार कर लेना है, ठीक है, इसके टाइमिंग चलने तक, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर इंतजार कर लेता हूँ। तो 20 से 25 मिनट वेट करने के बाद मेरा जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। चार हज़ार तीन सौ तेरह रुपया कंप्लीट हुआ है। और किसने भेजा है, एरिस भेजा है। उसके बाद किस तरीका से, यूपीआई तरीका से, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को पेमेंट चेक कर लेना है कि मेरा पेमेंट आया है कि नहीं। उसके बाद मुझे यहाँ पे रिलीज क्रिप्टो करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से कट करता हूँ और सीधे गूगल पे को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि एरिस भेजा है। अब एक बार ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में जा करके देख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आया, अब आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि चार हज़ार तीन सौ तेरह रुपया मुझे मिले हैं, ठीक है। एरिस ने भेज दिया है और आठ बज के सोलह मिनट में करीब भेजा गया है। तो जा करके अब मुझे जो है वो क्रिप्टो जो है वो रिलीज करना होगा, ठीक है। मेरा जो पैसा है वो तो आ चुका है, लेकिन अब उनको भी तो पैसा मिलना चाहिए, तो इसके लिए मुझे इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिलीज क्रिप्टो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करिएगा ना तो दो ऑप्शन दिया जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है कि I have receive the correct पेमेंट फ्रॉम बायर, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है और सीधे यहाँ से कंफर्म कर लेना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर कंफर्म करिएगा उसके बाद यहाँ पे ट्रेडिंग पासवर्ड पूछा जाएगा, तो जो आपका ट्रेडिंग पासवर्ड होगा यहाँ पे डाल देना है, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। अब यहाँ पर डालने के बाद देख सकते हैं कि चला गया है, ठीक है, ट्रांजेक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुका है, उधर से भी ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो चुका है और साथ ही में इधर से मैंने भी भेज दिया है, क्रिप्टो जो है वो सक्सेसफुली रिलीज कर दिया गया है, ठीक है, यानी कि मेरे पास भी पैसा आ चुका है और उनके पास भी पैसा जा चुका है। अब यहाँ से पेमेंट जो है वो सक्सेसफुली हो चुका है। तो एक बार हम लोग जा करके चेक कर लेते हैं एसेट्स में, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो पैसा है वो सक्सेसफुली यहाँ से कट हो चुका है और मेरे bank account में आ चुका है। तो बिल्कुल आसान तरीका था पैसा withdrawal करना। तो बस आज के लिए इतना ही, और ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और साथ ही अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेकर के आते रहता हूँ।